नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sunil Autocar में। सो आज आप सभी के सामने पेश है इंडिया के सबसे top selling muscular seven seater feature loaded SUV car Mahindra XUV seven double O and ये आपका देख रहे हैं top model Ax seven luxury diesel variant. तो आज इसी को हम लोग डिटेल में कवर करेंगे और साथ ही में बात करते हुए चलेंगे इस कार की प्राइसिंग की एंड Features के बारे में। तो सबसे पहले आप देखेंगे इसकी फ्रंट प्रोफाइल भाई एकदम मस्कुलर ब्रॉड्स यहाँ पे देखने को मिल जाती है एंड Features का पे भाई पूरा भंडार रहेगा। इसमें एडास से लेके और भी यहाँ पे काफी सारे Features रहेंगे इस कार के साथ। प्राइस रेंज की बात कर ले तो 14 लाख से एक्सशोरूम में कार स्टार्ट हो जाती है और Top Model वही जाएगा 28 लाख के आसपास तक on road Lucknow. Diesel petrol दोनों यहाँ पे आपको इसमें ऑप्शन मिल जाते हैं। एंड वेरिएंट्स की बात की जाए तो पांच वेरिएंट्स आपको इसमें मिलेंगे। इसका बेस रहेगा M X, then A X three, X five, A X seven and A X seven luxury इसका Top Model आपको देखने को मिल जाता है। तो आइए सबसे पहले यहाँ पे चलते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल की तरफ। यहाँ पे ग्रिल में देखेंगे तो रहेगा महिंद्रा का वही बटरफ्लाई वाला लोगो। 360 डिग्री कैमरा मिलता है तो यहाँ पे देखेंगे कैमरे की प्लेसमेंट एंड वर्टिकल शेप में आपको ग्लॉसी एंड ग्रे फिनिश में इसकी पूरी यहाँ पे ग्रिल। हेडलैम्प्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको उसमें ऑटोमेटिक एलईडी हेडलैम्प्स का पूरा सेटअप मिलता है। नाइट में काफी अच्छा इनका थ्रो रहता है। एंड सराउंडिंग यहाँ पे देख रहे हैं ना इसका डीआरएल कितने भाई गजब के लग रहे हैं नाइट में और भी बेहतरीन से यहाँ पे लगते हैं। यहाँ पे फॉग लैम्प्स की प्लेसमेंट, टोइंग का ऑप्शन यहाँ पर रहेगा इसका फ्रंट बम्पर में। लोअर ग्रिल ब्लैक कलर की एंड यहाँ पे देखेंगे ग्रे फिनिश में इसकी प्लेट भी रहने वाली है। नीचे का इस तरह पूरा front engine and suspension setup, engine guard वगैरह भी आपको इसमें ऑफर किया जा रहा है। बाकी इंजन हुड वगैरह पे इसका पूरा देख ही सकते हैं एकदम ब्रॉड सा एंड ग्राउंड भी काफी अच्छा खासा आपको मिल जाता है इस कार का 200 मिलीमीटर का। आगे की तरफ बढ़ेंगे तो यहाँ पे रेन सेंसिंग वाइपर्स और इसके बाद ऊपर की तरफ बढ़ेंगे एडास मिल रहा है तो यहाँ पे देखेंगे कैमरा वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। ऊपर यहाँ पे सनरूफ, रूफ रेल्स। अभी आते हैं गाड़ी की साइड प्रोफाइल की तरफ। यह रहने वाली यहाँ पे इसकी बेहतरीन से पूरी साइड प्रोफाइल, डायमेंशन वाइज भी काफ़ी तगड़ी से रहने वाली है ये हमारी कार। तो अगर इस गाड़ी की लेंथ की बात कर ले छियालीस सौ पंचानवे मिलीमीटर की इसकी लेंथ, अट्ठारह सौ नब्बे एम एम की इस कार की विड्थ एंड सत्रह सौ पचपन एम एम की इस कार की यहाँ पे हाइट देखने को मिल जाती है। बाकी व्हील बेस में मिलेगा आपको इसमें सत्ताईस सौ पचास मिलीमीटर का। वारंटी महिंद्रा आपको इस कार में प्रोवाइड कराता है तीन साल अनलिमिटेड किलोमीटर की, जिसको चाहें तो आगे भी आप पाँच साल के लिए एक्सटेंड करा सकते हैं। एंड डीजल पेट्रोल दोनों ऑप्शन मिलते हैं। बाकी फोर व्हील ड्राइव का ऑप्शन लेना चाहें तो वो भी यहाँ पे आपको इसमें देखने को मिल जाता है इस कार के साथ। एंड यहाँ पे देख रहे हैं ना भाई साहब, अट्ठारह इंच इसके आपको यहाँ पे मिलने वाले बड़े साइज के अलॉयस एंड यहाँ पे महिंद्रा का लोगो, ऑल फोर डिस्क ब्रेक्स मिलेंगे आपको सभी में, स्टैंडर्ड रखा गया है। एंड टायर सेक्शन की बात कर ले तो दो सौ पैंतीस बड़े साठ आर अठारह इंच इसके ऊपर रहते हैं रेडियल के, इतना आपको ट्रैवल। यहाँ पे देखेंगे ब्लैक कलर की क्लैडिंग, फुट स्टेप वगैरह भी दिए गए, यहाँ पे भी running cladding, outside mirrors dual tone में एंड ये ऑटो फोल्डेबल आपको मिल जाएंगे। इसी में यहाँ पे इंडिकेटर्स की प्लेसमेंट, थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा है तो यहाँ पे भी आपको कैमरे की प्लेसमेंट इधर ओ में एंड उस साइड वाले पीछे एंड आगे। डोर वाइजर वगैरह सब यहाँ पे बाद में लगा एक्सेसरीज में। ये पिलर यहाँ पे रहते हैं ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में। और हैंडल यहाँ पे थोड़ा आपको यूनिक मिलने वाला है इस कार में। डैशबोर्ड वगैरह देख रहे हैं भाई साहब, लेदर टच के साथ बड़े से इंफोटेनमेंट, सेवन एयरबैग्स, अंदर जाएंगे और भी काफी सारी चीज़ें रहेंगी सनरूफ जैसी, अंदर बैठ के भी आपको दिखाएंगे डिटेल में।
पीछे आते हैं, यहाँ पर रहेगा इसका फ्यूल फिलर कैप एंड गाड़ी जब अनलॉक होगी इसको प्रेस करेंगे खुल जाएगा। साठ लीटर यहाँ पे फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है, जहाँ से आप इसमें डीजल फिल कराएंगे। ब्लू वाला देख रहे हैं यहाँ पे आपको इसमें यूरिया फिल कराना पड़ेगा, दोनों ऑप्शन आपको यहीं पे मिलते हैं। और पीछे भी यहाँ पे देख रहे हैं आपको इसमें डिस्क ब्रेक्स मिलेंगे, तो भाई साहब आपको चारों में डिस्क ब्रेक्स एलॉयस काफ़ी सही से लग रहे हैं देखने में। एंड ये रहेगी इसकी बड़े सी पूरी तगड़ी सी रियर प्रोफाइल। बाकी भाई इस कार को ग्लोबल एनकैप ने क्रैश में फाइव स्टार की सेफ्टी रेटिंग प्रोवाइड की हुई, तो भाई बिल्ड क्वालिटी, Features एंड इसके बाद मस्कुलर लुक्स का भाई कॉम्बिनेशन रहने वाला है इस Mahindra Xuv700 के साथ। लाइट्स वगैरह पे देख लेना भाई साहब कितनी प्यारी सी लग रही है ये हमारी कार। कंपटीशन भाई साहब आप इसका चाहे टाटा सफारी से कराइए या हुंडई अल्कजार से, इसका भाई साहब क्या ही कहना, एक एक साल तक लोग इंतजार करते हैं इस कार को लेने के लिए। भाई कुछ तो खासियत है ना, क्योंकि भाई Features एंड सेफ्टी का पूरा पिटारा रहती है ये हमारी कार। अब आते हैं इसका रियर प्रोफाइल में, यहाँ पर देखेंगे वही महिंद्रा का लोगो, नीचे यहीं पर रहता है रिवर्स पार्किंग कैमरे की प्लेसमेंट। और इसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो XUV700 and Ax7 Luxury variant है, तो इसके यहाँ पे आपको बैजिंग देखने को मिल जाएगी। एंड ये रहेंगी आप इसके एलईडी टेल लैम्प्स जो एकदम भाई प्यारी सी लग रही है देखने में। एंड इसी में आपको इंडिकेटर्स मिलते हैं सीक्वेंसली, देख रहे हैं ना। रिवर्स लाइट हालांकि आपको यहाँ पे हैलोजन वाली आपको देखने को मिल जाएगी। ऊपर की तरफ आते हैं, यहाँ पे इसका rear wiper, defogger, high mount stop lamp, ऊपर यहाँ पे देखेंगे इसका शार्क एंटीना, sunroof, roof rails. Then इसके बाद नीचे यहाँ पे देखेंगे तो इसके बम्पर में यहाँ पर रिवर्स पार्किंग सेंसर्स, साइड में यहाँ पे देखेंगे इसके रिफ्लेक्टर्स, यहाँ पे टोइंग का ऑप्शन, ग्रे फिनिश में इसके यहाँ पे पूरी स्किड प्लेट, नीचे का रहेगा पूरा रियर सस्पेंशन सेटअप, यहाँ पे इसकी एग्जॉस्ट पाइप एंड यहाँ पे स्प्रे व्हील की प्लेसमेंट। अब चलते हैं इसके बूट स्पेस की तरफ, खोल के देखते हैं इसका कितना कुछ स्पेस आपको दिया जाएगा। तो टेल गेट यहाँ पे ओपन हो चुकी है। उसके बाद देख रहे हैं भाई इसका सेवन सीटर वेंट है, तो यहाँ पे भाई पीछे भी रो रहेगी, तो एक यहाँ पे फोल्ड है, तब आराम से इधर भी अपना सामान रख सकते हैं अगर एक लोग यहाँ पे बैठेगा। स्टैंडिंग पोजीशन में भी आपको बूट स्पेस यहाँ पे थोड़ा सा कम रहेगा, तो अपना छोटा मोटा सामान रख पाएंगे। अदरवाइज अगर आपको ज़्यादा चाहिए बूट स्पेस तो इस तरह आप इनको फिफ्टी फिफ्टी रेशियो में सीट्स को फोल्ड कर दीजिए, तब आपको गजब का यहाँ पे फोर हंड्रेड के आसपास यहाँ पे बूट स्पेस देखने को मिल जाएगा। ये वाली मैटिंग भाई एक्सेसरीज का पार्ट रहेगी। नीचे यहाँ पे सब सामान है भाई इसका, देख रहे हैं ना, सब टूल किट वगैरह जो भी यहीं पे आपको रखा हुआ दिख जाएगा। इस पर भी खोलना है तो यहाँ से आप खोल पाएंगे अपनी स्टपनी को, जैक टूल पाना वगैरह सब कुछ यहीं पे रखा हुआ आपको दिख जाता है। तो इसको भी यहाँ पे कर देते सीधा, फिर चलते हैं गाड़ी के अंदर। एंड यहाँ पे भाई फोल्ड होने का ऑप्शन है तो कोई दिक्कत ही नहीं है। यहाँ पे एसी वेंट्स वगैरह भी आपको मिल जाएंगे थर्ड वाली रो में, ग्लास होल्डर, बढ़िया सब बारह का चार्जिंग आउटलेट, मतलब सारी व्यवस्था आपको दी गई इसके थर्ड रो में भी। तो आइए अब इसको पे कर देते हैं बंद, फिर चलेंगे कार के अंदर बैठ के देखते हैं इसका स्पेस वगैरह। तो उससे पहले बात कर कर इसके कलर ऑप्शंस के बारे में। तो आप इसका देख रहे हैं व्हाइट कलर, व्हाइट के अलावा आपको उसमें सिल्वर, ब्लैक, रेड, ब्लू जैसे आपको कलर ऑप्शंस मिल जाते हैं इस कार में। बाकी भाई इस कार की सबसे बड़ी खासियत रही थी बिल्ड क्वालिटी, जो आपको मिलती है फाइव स्टार की सेफ्टी रेटिंग। इसी के साथ काफ़ी सारे आपको यहाँ पे Features देखने को मिल जाएंगे इस कार में। तो आइए अंदर की तरफ यहाँ पे चलते हैं।
आते हैं। Then इसके बाद डोल ट्रिम देखते हैं, पूरी यहाँ पर एक डुअल टोन में बड़े से यहाँ पे देखेंगे लेदर की सीट्स। यहाँ पे दिया गया इसका डोर ओपनर सिल्वर फिनिश में, ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में इसके देखेंगे डोर हैंडल्स, यहाँ पे पावर विंडो का कंट्रोल। नीचे जाएंगे तो यहाँ पे स्पीकर स्पॉट होल्डर देखने को मिल जाता है इनकी डोर्स में। एंड सीट्स वगैरह देख रहे हैं यहाँ पे व्हाइट कलर की लेदर की आपको मिलती हैं। यहाँ से आप इनको रिक्लाइन वगैरह भी कर सकते हैं और इसका प्लेट यहाँ पे दी गई है। और अब आइए अंदर बैठ के देखते हैं इसका स्पेस।
अंदर बैठने के बाद सबसे पहले यहाँ पे भाई डोर को करेंगे बंद। तो भाई अंदर बैठने के बाद इस तरह पूरा दिखता है इसका डैशबोर्ड का व्यू। एंड यहाँ पे भाई एक चीज़ और ये इसकी सनरूफ अभी यहाँ पे बंद है, आगे पूरा आपको खोल के दिखाते हैं। नीचे की तरफ बढ़ेंगे, यहाँ पे रियर पैसेंजर के लिए आपको इस इवेंट्स मिल जाएंगे। यहाँ पे सिल्वर फिनिश भी रहती है इनकी सराउंडिंग। और यहाँ पे अपना फोन वगैरह लगा सकते हैं, इतना कुछ आपको स्पेस दिया जा रहा है। यहाँ पे देखेंगे टाइप सी यूएसबी का पोर्ट। तो अभी भाई फ्लैश ऑन कर दिया अभी और आपको प्रॉपर दिख रहा होगा। एक बार फिर से देख लीजिए इसका डैशबोर्ड वगैरह, यहाँ पे इसकी सनरूफ वगैरह, एलईडी यहाँ पे सारी राइट्स रहने वाली है। एंड नीचे देखेंगे तो यहाँ पे भाई कोई हब वगैरह नहीं है, एकदम हल्का सा मैं मैटिंग पड़ी ना थ्री डी वाली।
सही तो लेकिन वैसे तो
वैसे तो भाई हब वगैरह पे देखेंगे बिल्कुल भी आपको नहीं पता चलेगा। एंड इसके बाद स्पेस की बात की जाए तो भाई लेग रूम नी रूम वगैरह देख रहे हैं ना भाई सब एक नंबर का रहने वाला है एकदम। स्पेस के मामले में तो भाई एकदम काफी अच्छा मिल जाता है आपको उस कार में। थाई सपोर्ट वगैरह भी अच्छा खासा आपको देखने को मिल जाएगा। एंड रिक्लाइन एंगल भी ना यहाँ पे सही से रहता है। ये वाली सीट देख रहे हैं ना, यहाँ पे अभी रिक्लाइन है, ये वाली थोड़ी यहाँ पे स्ट्रेट आपको देखने को मिलेगी। ये रहेगी क्या, और ये रहेगा इनका यहाँ पे पूरा थाई सपोर्ट। इधर का देखेंगे डोर ट्रिम, यहाँ पे देखते हैं इसका ग्रैब हैंडल हुक वगैरह दिया गया है। एंड लाइट्स देख रहे हैं ना भाई सब सारी एलईडी आपको मिलने वाली है। कर्टन एयरबैग्स, क्योंकि आपको सिक्स एयरबैग्स मिलते हैं ना तो सब एयरबैग्स यहाँ पे रहेंगे। पीछे यहाँ पे स्पीकर्स वगैरह, ग्रैब हैंडल वगैरह, पीछे का स्पेस अभी मैं आपको बैठ के दिखाता हूँ कितना कुछ मिलेगा। तो यही था इसके अंदर का पूरा स्पेस। तो अब चल रहे हैं इसके थर्ड वाली रो की तरफ। भाई सेवन सीटर देख रहे हैं, बाकी अगर बेस में जाएंगे फाइव सीटर का ऑप्शन भी रहता है, जो भी लेना चाहे वो आप ले सकते हैं। और भाई यहाँ पे एडास, अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल, ये सारी चीज़ें मिलेंगी, तो आगे भी इसको पूरा डिटेल में कवर करते हैं।
कार में।
Features का तो भाई पूरा भंडार है, जब से महिंद्रा ने अपने इस कार में भाई फीचर दिए ना, तभी से और सारी आपको कार्स में देखने को मिल जाएगा। सफारी हो, अल्कजार हो, जो भी हो, सभी गाड़ियों में। और अब भाई चलते हैं इसके लास्ट वाली रो पे। तो उसके लिए भाई साहब इसको इस तरह कुछ आप अपनी सीट को यहाँ पे कर देंगे फोल्ड। ये हो गई फोल्ड। अब आराम से यहाँ से अंदर चले जाइए। तो आइए बैठ के देखते हैं यहाँ पे स्पेस कैसा कुछ आपको मिलता है इस कार में। देखिए, चलिए इसको साइड में रख देते हैं। यहाँ पे सब एक्सेसरीज रखी है इसलिए पे भाई ये वाली सीट पूरा यहाँ पे सीधी नहीं कर सकते। एंड बैठने के बाद अगर इस सीट को आप इस तरह भाई अपने जगह पे ले आएंगे ना, यानी कि सीधी कर देंगे, तब अगर ज़्यादा रिक्लाइन नहीं करेंगे तो इतना स्पेस रहता है, यानी कि घुटने टच नहीं होंगे। एंड अगर आप इसको इतना रिक्लाइन कर देंगे तो यहाँ पे भाई घुटने हल्के हल्के टच हो जाएंगे, यानी कि यहाँ पे भाई बच्चे लोग तो आराम से बैठ जाएंगे, लेकिन सिक्स फीट वाला अगर बंदा बैठेगा ना, थोड़ा सा यहाँ पे भाई आपको दिक्कत हो सकती है। बाकी ये रहेगा इसका थाई सपोर्ट ऐसा। यहाँ पे भाई एसी वेंट्स वगैरह आपको सब कुछ ऑफर किया जा रहा है। यहाँ पे ग्रैब हैंडल्स वगैरह रहेंगे। और इधर देखेंगे तो यहाँ पे बारह वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट, ग्लास होल्डर्स, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी।
और इधर देखते हैं।
बाकी ये सीट बेल्ट्स वगैरह एंड ये जो हेडरेस्ट वगैरह देख रहे हैं ना, सब आपको मिलते हैं बड़े सा एडजस्टेबल। तो चलिए अभी निकलते गाड़ी के बाहर। तो भाई बाहर जाएंगे कैसे, ये देख रहे हैं ना, ये सिंपल सा मैंने इसको किया फोल्ड, ये हो गई भाई हमारी सीट फोल्ड। आइए अब चलते गाड़ी के बाहर, इसको करते हैं यहाँ पे सीधा। तो अंदर का तो भाई आपने सब यहाँ पे देख लिया। अब चलते हैं ड्राइवर सीट की तरफ। के अंदर हैंडल देखेंगे अभी यहाँ पे भाई अंदर जैसी गाड़ी को आप अनलॉक कर देना, ये आगे Top Model का फीचर रहता है, ऑटोमेटिक यहाँ पे बाहर आ जाएंगे।
तो सबसे पहले
एंड जैसे दिन लॉक करेंगे चले जाएंगे अंदर। कि आपको दिखा दे तो इस तरह यहाँ पे रहती है स्मार्ट फ्लिप की, पीछे में रहेगा महिंद्रा का लोगो, यहाँ पे लॉक अनलॉक पूरे के बटन्स देखने को मिल जाएंगे। तो आइए इसको यहाँ पे खोलते हैं, फिर चलते हैं गाड़ी के अंदर।
डोर ट्रिम देखेंगे पूरी डुअल टोन में, सेम उसी तरह पे इसका पूरा आपको डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा। एंड यहाँ पे आएंगे तो देखेंगे चारों यहाँ पे दिए गए इसके पावर विंडो के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको मिलते हैं लॉक अनलॉक वाले बटन्स एंड यहाँ पे ओ आर वी एडजस्टमेंट के सारे कंट्रोल्स। ग्लॉसी ब्लैक फिनिश यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, उसी तरह पूरा इसका देखेंगे डोर हैंडल। यहाँ पे आपको देखते हैं तो इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल सीट्स मिलेंगी, उसके सारे यहाँ पे इसके बटन्स वगैरह दिए गए एंड मेमोरी सीट्स आपको मिलती है तो यहाँ पे देख रहे हैं ना अपने हिसाब से भाई तीन लोग यहाँ पे इसको एडजस्ट कर सकते हैं। एंड सीट्स की बात की जाए तो आपको बड़े से लेदर की मिलने वाली welcome feature के साथ आपको देखने को मिलती है ये इनकी सीट्स। यहाँ पे आप देखेंगे लंबर थाई सपोर्ट, इसका प्लेट एंड मैनुअल ट्रांसमिशन है तो उसके यहाँ पे देखेंगे एबीसी पैडल एंड यहीं पे आपको उसमें साइड में डेड पैडल भी आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी आगे का बोनेट खोलना तो उसका यहाँ पे दिया गया लीवर और यहाँ पे देखेंगे तो traction control, hill descent control, idle start stop का बटन एंड यहाँ पे हेडलैम्प लेवलर वाले कंट्रोल्स आपको देखने को मिल जाते हैं। तो आइए अब चलते कार के अंदर बैठ कर देखते हैं इसका पूरा अंदर का इंटीरियर। तो भाई अभी यहाँ पे बैठ चुके कार के अंदर, सबसे पहला काम ऑन करेंगे यहाँ पे इसका इग्निशन। ये भाई साहब फुल्ली डिजिटल एकदम देखेंगे, प्रीमियम से आपको यहाँ पे पूरा लग्जरी फील आने वाला है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर काफी बेहतरीन से यहाँ पे लग रहा है। फैन स्पीड यहाँ पे भाई थोड़ी सी तेज, इसको स्लो कर लेते हैं फिर बात करते हैं आगे। तो ये रहेगा इसका पूरा यहाँ पे डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर एंड इधर देख रहे हैं ना आरपीएम मीटर, स्पीडोमीटर, सारी चीज़ें आपको पूरा यहाँ पे डिजिटली फॉर्म में शो होंगी। बीच में इसकी MID screen, multi information display, यहाँ पे डिस्टेंस, टाइम, एवरेज स्पीड, ये सारी चीज़ें आपको दिखा रहा है। और जो भी देख रहे हैं ना सारी चीज़ें यहाँ पे दिए गए इसके कंट्रोल्स एमआईडी वाले, इसको प्रेस करिए तो यहाँ पे ड्राइविंग इन्फॉर्मेशन एंड इसके अलावा आपको जो भी देख रहे हैं ना अलर्ट हिस्ट्री, सेटिंग हो गया, display layout, drive assist and इसी के साथ नेविगेशन, ये काफ़ी सारी चीज़ें रहेंगी क्योंकि भाई आपको इसमें एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल से लेके और भी यहाँ पे काफ़ी सारे बेहतरीन से फीचर आपको देखने को मिल जाएंगे Top Model के साथ। यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पे रहेगा बड़े सा महिंद्रा का लोगो। यहाँ पे जाएंगे तो क्रूज कंट्रोल, एमआईडी के सारे कंट्रोल्स यहाँ पे आपको ऑफर किए जा रहे हैं। Then इस साइड आपको यहाँ पे मिलता है इंफोटेनमेंट, टेलीफोनिक वाले सारे कंट्रोल्स। लेदर है बड़े सा पे देखेंगे इसका पूरा स्टीयरिंग व्हील। यहाँ पे जाएंगे तो ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स के कंट्रोल्स, यहाँ पे जाते हैं तो रेन सेंसिंग वाइपर्स के कंट्रोल्स आपको देखने को मिल जाते हैं। और इसके बाद जब आते हैं इसके सेंटर कंसोल की तरफ, ये रहेगा इसका यहाँ पे पूरा व्यू।
बाकी भाई आपको उसमें
ये है इसका भाई टच स्क्रीन, ये देख रहे हैं ना सब भाई 10.25 इंचेस वाले रहने वाले, एक ही में मर्ज आपको दोनों चीज़ें मिलती ना तो देखने में एकदम प्रीमियम सा फील आएगा। यहाँ पे कंपास वगैरह दिया गया है। बाकी इसको जरा सा बैक करते हैं तो ये एंड्रॉयड ऑटो पर कार पे यूएसबी ऑक्स जिसे यहाँ पे कनेक्टिविटी के साथ आता है। एप्लीकेशन यहाँ पे देख सकते हैं, इंडिया टुडे एंड क्या जस्ट डायल, पता नहीं क्या क्या यहाँ पे दिया हुआ है। बाकी आपको इसमें मिलता है जो यहाँ पे कैमरा, तो ये देखिए भाई साहब रिवर्स हो गया, 360 डिग्री हो गया, तो मतलब आपको काफ़ी बड़ी तरीके से यहाँ पे देखेंगे विजिबल होगा आराम से यहाँ पे देखिए, ये देखिए पूरी गाड़ी आपको यहाँ पे दिख रही होगी।
से भी आपको देखना हो।
बाकी यहाँ पे सेंसर वाली इन्फॉर्मेशन तो काफ़ी सही सा रहने वाला है। इसी के साथ आपको उसमें मिलते हैं सोनी के बढ़िया सा साउंड सिस्टम, तो स्पीकर्स की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी सी रहेगी। कनेक्टिविटी वही आपको उसमें यूएसबी ऑक्स, ब्लूटूथ, एंड्रॉइड ऑटो, ये सारी आपको देखने को मिल जाएगी। एड्रॉनिक्स यहाँ पे आपको उसकी बैजिंग दी जा रही है, ये पूरा देख रहे हैं ना लेदर टच आपको मिलने वाला है। आपको मिलेंगे यहाँ पे एक दो, इधर जाएंगे कर्टन एयरबैग्स, तो ये भाई काफ़ी सारी चीज़ें रहेंगी। और यहाँ पे भाई इसकी सनरूफ, इसको ये देखिए भाई साहब एकदम इसको स्काई रूफ बोलिए, पैनोरामिक बोलिए, क्योंकि भाई एकदम एक तरह इसको फुल साइज है ना, तो काफ़ी बड़ी साइज के आराम से जब भी आप कहीं घूमने में जाएंगे पूरा आपको मज़ेदार पूरा व्यू दिखेगा इसके रूफ का।
चलिए डैशबोर्ड में आपने ऊपर ये देख लिया था, नीचे आएँगे तो यहाँ पे देखेंगे एसी वेंट्स, यहाँ पे आपको मिलता है fully automatic climate control and यहाँ पे जब जाएँगे तो काफ़ी सारे कंट्रोल्स दिए गए। ये भाई रहेगा देख रहे हैं करने वाले यहाँ पे दिया गया सीट बेल्ट्स वाला रिमाइंडर वाला स्विच, यहाँ पे हैजार्ड लाइट का स्विच, इसको जैसे प्रेस करेंगे शॉर्टकट दिया गया कैमरे का, ये देखिए आपका हो गया यहाँ पे चालू, तो ये आपको मिल जाता है।
में जाते तो एयरबैग्स ऑन ऑफ
यहाँ पे जाएंगे तो ये आपको मिलता है इसका स्क्रीन सेवर और यहाँ पे ड्राइव मोड्स, तो ड्राइव मोड्स आई चेक करते हैं, जिप जैप जूम कस्टम, ये आपको यहाँ पे इसमें ड्राइव मोड्स देखने को मिल जाएंगे। चलिए यहाँ पे आते हैं तो ये देखेंगे ना बड़े फ़ोन वगैरह पे रख सकते हैं, यहाँ पे यूएसबी के पोर्ट दिए गए दो दो, यहाँ पे फ़ोन वगैरह अपना रख लीजिए और ये आपको यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग वाला पैड देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देखते हैं इसका six speed manual gear box, then यहाँ पे electronic parking brake, auto hold का स्विच, ये पूरा देख रहे हैं ना ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में आपको दिया जा रहा है। इधर देखेंगे तो ये भाई शॉर्टकट आपको मिलता है इसका, तो भाई गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं, आपको डिस्प्ले पे ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करनी, तो यहीं से आराम से म्यूजिक वॉल्यूम जो भी करना हो सारी चीज़ें यहीं से कर सकते हैं। तो होम पे जाना हो तो ये रहा, प्रेस किया देखिए होम पे आ गए। बाकी यहाँ पे कॉल वाले सारे कंट्रोल्स, तो यहाँ से अपना कॉल वगैरह जो भी मैनेज करना सारी चीज़ें कर सकते हैं यहाँ से म्यूजिक वगैरह। दो ग्लास होल्डर्स यहाँ पे रहेंगे, ये रहेगा इसका आर्मरेस्ट, इसको खोलते इतना कुछ यहाँ पे स्पेस रहने वाला है, तो इसको भी करेंगे बंद। इधर देखेंगे कैसा कुछ रहता है पूरा इसका डोर ट्रिम, और अंदर की बात की जाए ना तो ये रहेगा इसका बड़े सा क्लब बॉक्स, लाइट्स वगैरह भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। ऊपर आते हैं तो इसका मैनुअली एडजस्टेबल आईआरवीएम, तो भाई एंड इसको भाई यहाँ पे थोड़ा अपग्रेड करना चाहिए, ऑटो डिमिंग वैसे देना चाहिए, इतनी लग्जरी कार है। मतलब यहाँ पे आपको मिलता है इसमें सनग्लास होल्डर। देन यहाँ पे देख रहे हैं ना इसके बाद भाई साहब ये सब लाइटें हैं, ये देखिए, तो ये दो लाइट्स होंगे, ये इसके सराउंडिंग काफ़ी बड़े से लगेगी नाइट में, एसओएस एंड इसी के साथ यहाँ पे आपको मिलते हैं और सारे कंट्रोल्स। चलिए इसको यहाँ पे ऑफ कर देते हैं एंड सनरूफ ये रही इसकी बड़ी सी आपको मिल जाती है, तो इसको खोल के आपको दिखाते हैं एक बार ज़रा। तो इससे अब भाई जब भी कहीं घूमने जाएंगे ना पूरा बढ़िया से आपको यहाँ पे व्यू देखने को मिल जाता है, बाहर निकल के पूरे व्यू के मजे लीजिए आप लोग तो उठाइए। चलिए अब इसको यहाँ पे भाई सनरूफ को कर देते हैं क्लोज।
एंड अब यहाँ पे करते बंद।
इसी के साथ यहाँ पे देखेंगे स्पीकर्स वगैरह देखने को मिलने वाले हैं आपको। देन इधर जाएंगे तो कुछ भी नहीं रहेगा इसके सनवाइजर में। और इस साइड देखेंगे तो यहाँ पर रहता है बड़ा सा वैनिटी मिरर एंड इसी के साथ लाइट्स भी ऊपर देखने को मिल जाएगी। और ये रहेगा इसके यहाँ पे ग्रैब हैंडल। सनरूफ हमारी यहाँ पे हो रही भाई क्लोज। पीछे का इस तरह देख लीजिए सिटिंग अरेंजमेंट जो कि जो कि हम लोगों ने यहाँ पे बैठ के कवर कर ही लिया है। बड़े से लेदर की सीट्स, फाइव स्टार की safety rating and ADAS adaptive cruise control, मतलब इतने सारे Features आपको मिलने वाले ना इसमें, फिर भाई सब क्या ही कहने हैं। तो चलिए अभी निकलते हैं गाड़ी के बाहर, फिर बात करते हैं इस कार के engine spec, pricing and Features के बारे में। ऑफ करेंगे सबसे पहले यहाँ पे इसके इग्निशन को।
सो यही था इस कार का अंदर का पूरा इंटीरियर, एकदम लग्जरी सा। डोर को पे करेंगे बंद। एंड अब बात करें अगर इस कार के इंजन स्पेक के बारे में तो आपका देख रहे हैं 2.2 लीटर 4 सिलेंडर एमहॉक डीजल इंजन ऑप्शन, जिसमें आपको 182 बीएचपी की पावर, 420 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाता है, समथिंग वही 15 का माइलेज इस कार के साथ। बाकी चाहे तो आप इसका 2.0 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन ऑप्शन के साथ भी वहाँ पे जा सकते हैं, जिसमें आपको 197 बीएचपी की पावर, 380 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाएगा, समथिंग वही 13 केएमपीएल का माइलेज इस कार के साथ। एंड प्राइसिंग की बात की जाए अगर इस Ax7 Luxury diesel variant की तो आपको पड़ने वाला तेईस लाख बारह हज़ार एक्स शोरूम एंड वही जाएगा 27 लाख के आसपास तक ऑन रोड लखनऊ।
And safety features में आपको इस कार में ABS with EBD seven airbags, reverse parking sensor, reverse parking camera, speed alert system, seat belt warning, traction, ESP, hill descent control and tyre pressure mounting system जैसे पे काफी सारे Features आपको देखने को मिल जाते हैं इस five star rated feature loaded muscular SUV car के साथ। तो ये था आज का हमारा वीडियो Mahindra XUV700 पे। अगर आज का हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। तब तक के लिए thank you so much.